जहां एक तरफ ठंड कम होने से आम लोगों को राहत मिल रही हैं वहीं मोसम की इस इस्तिती से किसानों की चिंताय लगातार पढ़ती दिखाई दे रही हैं क्योंकि जनवरी और फरवरी महीने में जो ठंड होती है उसकी वज़े से गेहों की बढ़वार भी अच्छी होती है असल बढ़ती है अच्छे से और इसमें दाना भी अच्छा बढ़ता है लेकिन इस बार दिन और रात के मोसम में बदलाव देखा जा रहा है अब इसे ही जहां दिन का तापमान 32 डिगरी सेल्शेस तक दर्ज किया जा रहा है तो वहीं रात का तापमान 16 डिगरी सेल्शेस तक दर्ज किया जा रहा है जिसके चलते किसानों की चिंता बढ़ती नजर आ रही है किसानों का कहना है कि फरवरे में ही ज़्यादा गर्मी पढ़ने से ग्यों का फोधा ज़्यादा बढ़ नहीं पाता और दाना भी बारिक निकलता है जिसके चलते ग्यों की उपज़ भी परभावित होती है क्रिशी मंतरा ले द्वारा जारी किये गए आंकडों के अनुसार वर्स 2022-23 में ग्यों की बुआई का कुल शित्रफल पिछले साल की समान अवदी के मुकाबले एक पॉइंट 39 लाख हैक्टियर से बढ़कर 343 लाख हैक्टियर हो गया है कि ग्यों कि वसलकु एक मिन्ने पहला गर्मी आगी यह आणी तो थी उसमें मार्च में या फरवरी में आगी ना तो यह पूट कर रहे ना यह बद रहे ना इनमें बाल लिखड़न का डब जो बाल लिखड़ भी चुटी मुटी उसमें दाना नहीं लगए गर्मी की वज़ेत है इसको तो ग्यों में इतना नुक्सान है कि बिल्कुल जीरासा लिखड़ेंगे जो लिखड़ेंगे भी लागत बढ़ी लागत भी दूगणी लगा ली पानी दूगणी दे लिए फिर भी कोई असर नहीं हो रहा गर्मी की वज़ेत है आप मान इतना बढ़ रहा है इसका इतना बड़ा परभाव पढ़ रहा है जिससे के फसल बिल्कुल बहुत ही जाते कम जो रहा है और अगर बविश्य में इसा हो रहा कि इतनी महंगाई आजागी कि आना जरावना पंद हो जगा और पैदाबार बिल्कुल खतम आए पर रहा है पर प्तवा गंगल रहा है तड़िवनान इसे बालन में भष्यों कि अनलाग बड़ा आगर क्भाक करें डे कि कि दराव आख भादेट भादेट उ क्या नुक्सान हो जिए ने ने अप्छान हो जिए परफेली पात्ती ओ गंचास सब ने जब काम रहा है राथ कूज और दवा माय मुख्ती गेर ली आमा दलाई गया निन में दवार दाना भिर्जव गया है लागत बढ़ती जारी हाँ लागत तो इसमें हिदना मुझ लेला जो किसो गोटते